राम राम भाइयों, LRC का final merit list आ गया हुआ है, जैसा कि आप लोग देख चुके होंगे। लेकिन कल हमने एक वीडियो डाला था जिसमें कटअप का भी जिक्र किया था और सभी पोस्ट में कितने लोग सेलेक्ट हुए हैं उसका भी जिक्र किया था। लेकिन आ, सभी अभ्यर्थी जिनका चयन नहीं हुआ है या जिनका चयन हुआ है, भली भांति जानते हैं कि लगभग सभी पदों में, सभी पोस्ट में तीन गुना से चार गुना तक का जो है डीवी के लिए सिलेक्शन किया गया था, जो कि एक बहुत ही संख्या में होता है। लेकिन देखा जाए जो सभी पदों में डेढ़ गुना भी सेलेक्ट नहीं हुए हैं। ठीक है, अब जितना लिस्ट था, जितना वैकेंसी था, उसके अनुरूप जो है कि रिज़ल्ट दिया गया, final merit list दे दिया गया है। लेकिन इस बार से एक नया प्रावधान था, बेटिंग का प्रावधान था। जी हाँ, सभी लोग इससे अवगत होंगे कि बेटिंग का प्रावधान इस बार से आया था। LRC ने विज्ञापन में जो है जो है पूरा तय कर दिया और जो गैट के द्वारा जो वहाँ से जो विज्ञापन जारी होता है उसमें भी जो है वह जिक्र था कि डेढ़ गुना result दिया जाएगा। लेकिन result ऐसा कुछ नहीं हुआ, सीट के अनुरूप result दिया गया है। इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जिनका selection नहीं हुआ है वो अब क्या करेंगे। ठीक है, Waiting list कब तक देने वाला है और इसमें प्रूफ भी एक अनिल सर के द्वारा जब बात, अनिल सर से जब बात किया गया तो वो Waiting list पर क्या कुछ बोले हैं उसके बारे में इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को आराम से देखिएगा। जिनका भी selection नहीं हुआ है वो अभी घबराइए मत, ठीक है, घबराना नहीं है। फर्स्ट मेरिट लिस्ट ही आया है, इसमें आपका selection नहीं हुआ है, चिंता का सब्जेक्ट यह ज़्यादा नहीं है, आप लोग थोड़ा धैर्य रखिए। ठीक है, तो बता दें कि जिनका selection नहीं हुआ है तो आपको थोड़ा सा मेहनत करना होगा और मैं आपको एकदम जो है स्पष्ट बता देता हूँ कि थोड़ा और मेहनत करना पड़ेगा। जैसे बता दें कि पूरा प्रावधान था कि डेढ़ गुना result देना था, ठीक है, सीट के डेढ़ गुना था, लेकिन bcece बोर्ड क्या किया है कि जितना सीट था उतना ही result दिया है। उसके अलावा विशेष सर्वेक्षण अमीन में जो आरसीजी कोटा की महिला थी 209 सीट नहीं, 209 सीटों पर result नहीं दिया गया, 209 सीट खाली रह गया। ठीक है, उसका क्या होना चाहिए इस उस पर भी बात करने वाले हैं। तो आपको करना ये होगा कि यहाँ से आपको LRC डिपार्टमेंट पे अब प्रेशर बनाना पड़ेगा। आप लोग जितना भी जो लोग का नहीं हुआ है सब लोग एकजुट हो जाइएगा, जुट होइए, एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाइए, उसमें जुड़िए और सब लोग जो है आज या कल में एक से दो दिन में आप लोग LRC डिपार्टमेंट पे चढ़ाई कीजिए और वहाँ जाकर अवगत कराइए कि सर जो विज्ञापन में डेढ़ गुना result का प्रावधान था, डेढ़ गुना result मिलना चाहिए था, लेकिन जितना result है, जितना जो post है उतना ही result क्यों आया है, Waiting list कब तक आएगा। ठीक है, मैं आपको बता दूँ कि जिनका सिलेक्शन नहीं है उनको ये काम करना पड़ेगा। सबको एकजुट होकर Waiting list निकलवाने के लिए जो है आपको जो है ए, मतलब प्रयास करना पड़ेगा। LRC LRC डिपार्टमेंट, अब bcece से कोई मतलब नहीं है। LRC डिपार्टमेंट पे आपको राजस्व विभाग पे डिपार्टमेंट राजस्व विभाग पे आपको चढ़ाई करना पड़ेगा, ठीक है, तभी Waiting list आ पाएगा। आप लोग बैठे बैठे उम्मीद में होंगे कि Waiting list दे देगा, तो Waiting list जो है bcece बोर्ड नहीं देने जा रही है। क्यों नहीं देने नहीं जा रही है, मैं आपको स्पष्ट कर दूंगा, क्योंकि जब अनिल सर से बात किया गया तो उन्होंने Waiting list पे क्या कुछ कहा है उसका प्रूफ के साथ मैं आपको अवगत कराने जा रहा हूँ, ठीक है। देखिए, और आपका आगे का जो है डिसीजन आप लोग जो है तय कीजिए जल्द से जल्द। अगर जितना डिले करेंगे ये जो Waiting list का जो है ये गोल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब Waiting list आ जाता तो आप लोग कंफर्म रहते कि सीट खाली होता तो Waiting list से सेकेंड मेरिट लिस्ट निकाल कर लिया जा सकता था, लेकिन Waiting list नहीं आया है, इसका मतलब है चिंता का विषय है। तो Waiting list निकालवाना भी एक चैलेंजिंग है, तो आप लोगों को LRC पे चढ़ाई करना ही पड़ेगा और बिना डिले किए हुए, बिना समय लिए हुए, इसलिए आप लोग एकजुट हो जाइए, ठीक है। तो चलिए, वो अनिल सर से जो बात हुआ है Waiting list पर, वो क्या कुछ बोले हैं उसका जो है कि हम आपको चैट दिखाते हैं। देखिए, हमारे स्क्रीन पे आप देख पाएंगे अनिल कुमार सिन्हा लिखा हुआ है, जो है कि जिस नाम से सेव किया हो गया होगा, और यहाँ पे कुछ भेजा गया। देखिए, कल के डेट में ही, और जब रिज़ल्ट आने के कुछ देर बाद, ठीक है, जब जिन लोगों का नहीं हुआ है तो उसमें से कुछ लोग जो है पूछे दस बज के पच्चीस मिनट पे रात्रि में पूछा गया है। क्या पूछा गया है, देखिए, प्रावधान जो विज्ञापन था, गैट का जो सूचना था, वो सारा भेजा गया, बोला गया सर Waiting list कब पब्लिश किया जाएगा, इसका प्रावधान रूल एवं विज्ञापन दोनों में था, ठीक है, इसका जिक्र किया गया अनिल कुमार सिन्हा जो कि bcece बोर्ड के अध्यक्ष हैं, उनसे किया गया। तो उन्होंने क्या जवाब दिया, देखिए प्रोस्पेक्टस भी उनको भेजा गया है, तो उनका जवाब क्या आया, डिपार्टमेंट बताएगा। डिपार्टमेंट बताएगा मतलब क्या है कि LRC बताएगा, यानी कि आपको LRC पे चढ़ाई करना पड़ेगा। अगर Waiting list चाहते हैं, चाहते हैं कि जो मेरिट लिस्ट में सीट खाली रह जाएगा, जो लोग चयन हुए हैं ज्वाइनिंग नहीं करे, ठीक है, तो सीट खाली होगा और सीट खाली होने पर वो सीट खाली को भरा जाए Waiting list से, तो Waiting list आपको बनवाना पड़ेगा, ठीक है। और अगर Waiting list बनवाना चाहते हैं तो आपको एक्टिव होकर फील्ड पे LRC डिपार्टमेंट पे चढ़ाई करना पड़ेगा। अगर नहीं चढ़ाई करते हैं तो वो जो डिपार्टमेंट है वो ऐसे ही सोया हुआ डिपार्टमेंट है, ठीक है, और आप लोग का कुछ नहीं होने वाला है। तो आप लोग जागिए, ठीक है, जिन लोग का भी नहीं हुआ है, ठीक है, जैसे मान लेते हैं कि जो भी कट ऑफ रहा है, सपोज that कि ईबीसी का जो कट ऑफ गया वो अठारह सौ इकहत्तर गया, ठीक है, एससी का गया, लगभग पंद्रह सौ छिहत्तर के आसपास गया। तो इसके आगे वाले जिनका भी नहीं हुआ है सिलेक्शन, वो लोग जाग जाइए एलआरसी डिपार्टमेंट पर एक से दो दिन में, ठीक है, आप चढ़ाई करने का प्रयास कीजिए और पता कीजिए कि L R B C C board ने Waiting list क्यों नहीं दिया है और Waiting list निकलवा, कहिए कि सर मीटिंग Waiting list निकलना चाहिए क्योंकि इसका प्रावधान जो है कि विज्ञापन में दिया हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि इसमें आपको समझ में आ गया होगा कि Waiting list जो है कि कैसे और कब तक आएगा, ठीक है, और जिनका नहीं हुआ है सिलेक्शन वो क्या करेंगे, ठीक है। अगर अगर इस वीडियो से कुछ भी समझ में आया हो और अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों को जिनका नहीं हुआ है सिलेक्शन उनको ज़रूर शेयर कीजिए और सभी को कहिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।